हेलो एवरीवन, Competitive Exam में आपका एक बार फिर स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक और नोटिफिकेशन लेके आ गया हूँ। जैसा कि आप इसमें देख सकते हैं कि आज HPPSC शिमला के द्वारा एक एडवर्टाइजमेंट नोटिस निकाला गया है। जैस, जैसा कि आप इसमें डेट देख पा रहे हैं कि 20/11/2023 की ये एडवर्टाइजमेंट है। इसमें इन्होंने कहा है कि online recruitment application are invited for desirable and eligible candidate for recruitment to the following post. इसमें आप देख सकते हैं कि कौन-कौन सी पोस्टें निकाली गई है और इन्होंने ये, ये भी इसमें कहा है कि आप 18/12/2023 तक इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। इसके बाद जो इसका लिंक है वो डिसेबल कर दिया जाएगा। तो कौन-कौन सी ये पोस्टें निकली है, आइए हम इसमें देखते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये जो दो एडवर्टाइजमेंटें निकली है 27 और 28, जो दोनों ही एडवर्टाइजमेंट आपकी डायरेक्टरेट ऑफ इंडस्ट्रियल एचपी में है, इंडस्ट्रियल डिपार्टमेंट की ये रिक्रूटमेंट रहेगी। और पहली जो पोस्ट है उसका नाम है माइनिंग इंस्पेक्टर। माइनिंग इंस्पेक्टर आपको पता है कि हमीरपुर चयन अवार्ड, चयन जो बोर्ड था उसके थ्रू आपको देखने को मिलती थी, क्योंकि ये क्लास 3 की पोस्ट रहती है। और ये जो पोस्ट निकल रही, निकली है कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे आपकी रहेगी और इनको जो लेवल रहेगा वो लेवल 7 जो है इसका सैलरी का रहेगा, पे स्केल का 28,900 से लेकर 91,600 रुपये तक आपकी सैलरी रहेगी। और जो इसमें 5 पोस्टें ये निकली हैं आप इसमें दे सकते हैं कि अनरिजर्व यानी कि जनरल की इसमें 4 पोस्टें रहेंगी और एससी की एक पोस्ट रहेगी। और जो दूसरी पोस्ट रहेगी असिस्टेंट माइनिंग इंस्पेक्टर की जो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे रहेगी, ये भी क्लास 3 की पोस्ट है और उसका जो पे बैंड रहेगा ये लेवल 6 का रहेगा। 25,600 से आपकी सैलरी स्टार्ट होगी जो कि 81,200 रुपये तक रहेगी। और इसमें जो है 8 पोस्टें आपकी ये निकली है, जिसमें कि 3 आपकी जनरल की रहेंगी, 2 आपकी एससी ऑफ हिमाचल प्रदेश और ओबीसी की इसमें एक रहेगी और एसटी की एक रहेगी और ईडब्ल्यूएस की एक रहेगी। तो ये पोस्टें आज निकली है। टोटल इसमें लगभग 13 पोस्टें ये निकली है। इसमें आप देख सकते हैं कि इन्होंने लिखा है कि application receive through any other mode will not be accepted and will be rejected straight way. यानी कि इसमें इन्होंने कहा है कि जो आपके फॉर्म होंगे वो ऑनलाइन ही अप्लाई होंगे, अदर जो जिससे भी आप अप्लाई करते हो वो मान्य नहीं होंगे। और essential qualification, eligibility condition and examination fee etcetera have been mentioned in the detail advertisement. यानी कि इसकी आपको कल इसको इसकी जो है आपको डिटेल एडवर्टाइजमेंट देखने को मिल जाएगी, जिसमें इन्होंने मेंशन किया होगा कि इसकी और क्या इसका एग्जाम सिलेबस किस प्रकार का होगा और इसकी जो है क्वालिफिकेशन क्या रहेगी। जो लास्ट टाइम आपके हमीरपुर चयन बोर्ड से जब ये फॉर्म निकलते थे तो इसकी क्वालिफिकेशन आपके बी एस इसमें बी बी एस सी मांगी जाती थी और असिस्टेंट माइनिंग इंस्पेक्टर में टेन प्लस टू यदि आपकी साइंस में है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते थे। अब कल आपको पता लग जाएगा कि इसकी क्या क्वालिफिकेशन रहने वाली है। तो जो भी कैंडिडेट एलिजिबल है वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और आपको पता है कि HPPSC से जो फ़ीस का क्राइटेरिया रहता है वो आपको चार सौ रुपये आपके जनरल के लिए देना पड़ता है और अदर कैटेगरी की जो रहते हैं उन्हें हंड्रेड रुपीज़ फ़ीस इसमें रहती है। तो जो भी एलिजिबल कैंडिडेट है वो इसके लिए अठारह बारह दो हज़ार तेईस तक अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद इसका जो लिंक है वो डिसेबल कर दिया जाएगा। तो ये आज की ये नोटिफिकेशन आपको कैसी लगी? यदि ये ये नोटिफिकेशन आपको अच्छी लगी हो तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हो, शेयर कर सकते हो और इसी प्रकार के फ्यूचर अपडेट के लिए आप हमारे चैनल कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। धन्यवाद।